नमस्कार, आज दिन भर की सात बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूँ अखिलेश जायसवाल और आप देख रहे हैं लल्लूराम डॉट कॉम। आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने लोकसभा चुनाव से पहले एक सबसे बड़ा मास्टर स्ट्रोक खेलते हुए घोषणा पत्र जारी किया है, जिसका नाम दिया है हम निभाएँगे। घोषणा पत्र में राहुल गांधी ने न्याय, रोजगार, शिक्षा, स्वास्थ्य और महिलाओं से जुड़ी जान इसको प्राथमिकता दी गई है। वहीं इस दौरान राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर भी जमकर निशाना साधा है। राहुल गांधी ने अपने इस घोषणा पत्र में क्या कुछ वादा किया है, जो चुनावी जुमले होंगे या वो तो आने वाले वक्त में ही पता चल पाएगा। तो इससे जुड़ी कुछ मुख्य बातें आपको बताते हैं। राहुल गांधी ने अपने घोषणा पत्र में न्याय योजना के तहत गरीबों को एक साल में बहत्तर हजार यानी कि पाँच साल में तीन दशमलव साठ लाख रुपए देने का वादा किया है, जो पैसा सीधे किसानों और गरीबों के जेब में जाएगा। किसान अगर कर्ज ना चुका पाए तो उसे आपराधिक मामला नहीं बल्कि सिविल मामला हो, ऐसा उन्होंने अपने घोषणा पत्र में वादा किया है। देश में युवाओं को 22 लाख सरकारी रोजगार, 10 लाख युवाओं को पंचायत में रोजगार देगी। वहीं तीन साल के लिए देश के युवाओं को बिजनेस खोलने के लिए किसी से कोई इजाज़त नहीं लेनी पड़ेगी। इसके साथ ही रोजगार गारंटी योजना में जो 100 दिन का था उसे 150 दिन कर दिया गया है। स्वास्थ्य के मामले में भी कई इजाफा किया गया है, स्वास्थ्य से जुड़ी भी वादे की गई हैं। गरीब से गरीब व्यक्ति को सबसे बेहतर सुविधा मिले इसकी व्यवस्था की जाएगी। वहीं इसमें सबसे मुख्य बात जो है, देश की जीडीपी में 6% शिक्षा में खर्च किया जाएगा, जिसमें कॉलेज, स्कूल और कई भवनों का निर्माण भी किया जाएगा। बढ़ते हैं आज की दूसरी बड़ी खबर की ओर। कांग्रेस के घोषणा पत्र जारी होने के बाद छत्तीसगढ़ में बीजेपी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कांग्रेस के घोषणा पत्र के प्रति को जला दिया है। उन्होंने अपने कार्यालय में ही कांग्रेस के घोषणा पत्र को जलाया है और कहा है कि यह जो घोषणा पत्र है कांग्रेस का, वह देश का मनोबल गिराने वाला है। बीजेपी के पूर्व मंत्री अमर अग्रवाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि जहां देश एक ओर सेना की प्रशंसा कर रहा है, वहीं दूसरी ओर सीमाओं की सुरक्षा को लेकर आश्वस्त है। लेकिन आज कांग्रेस का जो जन घोषणा पत्र है, देखें तो सीधा सेना के अधिकारों पर कमी, सेना के बारे में गलत टिप्पणियां और आतंकवाद के लिए श्रेय की भावना दिखाई देती है। कांग्रेस के इस घोषणा पत्र का वही हश्र होगा जो 2004 और 2009 में हुआ था। एक भी वादे पूरा नहीं किया जाएगा। दरअसल कांग्रेस ने आज घोषणा पत्र जारी किया है, जिसमें स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार से जुड़ी कई योजनाओं के बारे में उन्होंने अपने घोषणा पत्र में वादा किया है, लेकिन इसमें सेना के बारे में कुछ भी जिक्र नहीं किया गया है। वो भी जिक्र किया गया है तो आतंकवादी और सेना का मनोबल गिराने वाला, ऐसा बीजेपी का कहना है। ऐसा करते हुए बीजेपी ने आज अपने कार्यालय में उन कांग्रेस के घोषणा पत्र की प्रति को जला दिया है, जिसके बाद से एक बार फिर राजनीति गर्म हो गई है। बढ़ते हैं आज की तीसरी बड़ी खबर की ओर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज उड़ीसा के कालाहांडी दौरे पर थे, लेकिन वो उड़ीसा जाने से पहले रायपुर के स्वामी विवेकानंद एयरपोर्ट पहुंचे, जहां उन्होंने बीजेपी के कई वरिष्ठ नेताओं से मुलाकात की और उनसे लोकसभा चुनाव को लेकर चर्चा भी की। उसके बाद कुछ देर रुकने के दौरान वे सेना के हेलीकॉप्टर से उड़ीसा रवाना हो गए। उनके रवाना होने के बाद रमन सिंह ने पत्रकारों से चर्चा करते हुए बताया कि पीएम ने प्रदेश की 11 लोकसभा सीट की स्थिति के बारे में जानकारी ली, साथ ही चौकीदार अभियान को लेकर लोगों के रिस्पांस के बारे में भी पूछा। रमन सिंह ने ये भी कहा कि कांग्रेस ने जो घोषणा पत्र जारी किया है वह घोषणा पत्र पर ही जिंदा रहता है। पचपन सालों से गरीबी हटाओ का नारा दे रहे हैं, अगर काम किया होता तो गरीबी हट गई होती। वहीं धर्मलाल कौशिक ने कहा कि मोदी जी से हमने कहा है कि विधानसभा जैसी स्थिति इस बार नहीं होगी, उसे काफ़ी अच्छे स्थिति में रहेंगे। और ये भी कहा कि महिलाओं को छलने वाली और शराब का रेट बढ़ाने वाली कांग्रेस आईना भेज रही है, इन्हें खुद आईना देखना चाहिए। बढ़ते हैं आज की चौथी बड़ी खबर की ओर। फिल्म अभिनेता आमिर खान की मुश्किलें एक बार फिर बढ़ गई हैं। आमिर खान को रायपुर कोर्ट में एक नोटिस जारी किया है और रजिस्टर्ड किया है और उन्हें 19 जून को पेश होने के लिए कहा गया है। दरअसल यह मामला 2015 का है, जिसमें आमिर खान ने एक सम्मान समारोह के दौरान देश में असहिष्णुता का माहौल बताते हुए देश छोड़ने की बात कही थी। इस मामले में रायपुर कोर्ट के अधिवक्ता दीपक दीवान और संजय पोपटानी ने परिवाद दाखिला किया था, लेकिन लोअर कोर्ट में इनकी याचिका खारिज हो गई थी। बाद में इन्होंने पुनर्निरीक्षण याचिका प्रस्तुत की, जिसमें चार साल बाद मंगलवार को विशेष न्यायालय लीना अग्रवाल की कोर्ट ने केस रजिस्टर्ड करते हुए आमिर खान को नोटिस जारी किया है। साथ ही इसमें छत्तीसगढ़ शासन को भी एक पक्षकार बनाया गया है। इस मामले की अगली सुनवाई 19 जून को होगी। बढ़ते हैं आज की पांचवी बड़ी खबर की ओर। अजीत जोगी कोरबा से चुनाव लड़ने वाले थे, लेकिन उन्होंने चुनाव लड़ने की बात को खारिज कर दिया है। उन्होंने चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया है। जोगी कांग्रेस और बसपा गठबंधन के बाद अब बसपा ने अपने सारी उम्मीदवारी 11 सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। इसके बाद जोगी कांग्रेस लोकसभा चुनाव से बाहर हो गई है। जोगी कांग्रेस एक भी सीटों पर अपनी उम्मीदवारी तय नहीं कर पाई है। उसके बाद अमित जोगी ने अपना बयान जारी करते हुए भी कुछ बातें कही हैं। अमित जोगी ने कहा कि हमारी पार्टी के कोर कमेटी और संसदीय बोर्ड ने सर्वसम्मति से निर्णय लिया है कि छत्तीसगढ़ की सभी सीटों पर राष्ट्रीय पार्टी होने के कारण बसपा अपने उम्मीदवारों की चुनाव में खड़ा करे और दोनों पार्टियाँ मिलकर गठबंधन को अधिक से अधिक जन समर्थन दिलाने के लिए काम करें। अमित जोगी ने यह भी स्पष्ट किया है कि चाहे हमें किसी भी सीमा तक जाने पड़े, हम अपनी पूरी शक्ति प्रदेश में भाजपा को पराजित करने में लगाएँगे। हम एक क्षेत्रीय पार्टी हैं, इसलिए राष्ट्रीय राजनीति की हमारी भूमिका भाजपा को हर हालत में परास्त करने तक सीमित है। आपको ये भी बता दें कि लोकसभा नहीं, आपको ये भी बता दूँ कि विधानसभा चुनाव में जोगी कांग्रेस और बसपा गठबंधन ने सात सीटों पर कब्जा जमाया था, लेकिन इस बार लोकसभा चुनाव में जोगी कांग्रेस लोकसभा चुनाव से बाहर हो गई है और बसपा ने सारे 11 सीटों पर अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। बढ़ते हैं आज की छठवीं बड़ी खबर की ओर। प्रदेश में गांजा तस्करी का व्यापार दिनों दिन बढ़ता जा रहा है। पुलिस ने चेकिंग के दौरान एक एंबुलेंस से 10 क्विंटल गांजा बरामद किया है। हालाँकि पुलिस ने उसके साथ एक आरोपी को भी गिरफ्तार किया है, लेकिन दूसरा आरोपी जो तस्कर था वो भागने में कामयाब हो गया। तो इस तरह से एक एंबुलेंस में किस तरीके से गांजे की तस्करी की जा रही है, प्रशासन की आँखों में धूल झोंका जा रहा है, यह एक तरह से किस तरह का इस कानून व्यवस्था को बनाता है, यह तो देखने वाली ही बात है। दरअसल यह पूरा मामला बिलासपुर जिले के गौरेला थाना क्षेत्र आमाडोब का है। जब्त की गई गांजे की कीमत उनतालीस लाख रुपए आंकी गई है। गिरफ्तार किए गए आरोपी से इस अवैध गांजा तस्करी के संबंध में पूछताछ की जा रही है। पुलिस जांच दल को शक होने पर चेकिंग की गई तो एंबुलेंस के अंदर मरीज की जगह प्लास्टिक से भरे बोरियों का गांजा पैकेट मिला और यह गांजा 10 क्विंटल था। देखा जाए तो एंबुलेंस में अब मरीज नहीं बल्कि गांजा नजर आ रहे हैं। तस्कर पैसे की लालच में न जाने क्या कुछ कर जाते हैं। मरीजों की जगह अब तो गांजा भी बेचने लग गए हैं। आज की सातवीं और आखिरी खबर जरा हटके है। दुर्ग लोकसभा से एक प्रत्याशी पांच मटके पर पच्चीस हजार रुपए के सिक्कों को लेकर नामांकन खरीदने पहुंचा तो लोग उसे देखकर हैरान रह गए। वहीं निर्वाचन अधिकारियों को सिक्के गिनने के लिए अलग से कर्मचारी भी बुलाने पड़े, जिन्होंने मिलकर उस पच्चीस हजार रुपए को गिना। उसके बाद उन्हें नामांकन फॉर्म दिया गया। दरअसल ये शख्स आज़ाद जनता पार्टी के प्रत्याशी स्वतंत्र तिवारी हैं, जिन्होंने एक रुपये से लेकर दस रुपए तक के सिक्के लेकर नामांकन खरीदने पहुंचे। उम्मीदवार ने बताया कि यह सिक्का क्षेत्र की जनता से छः माह में चंदा लेकर इकट्ठा किया गया था। प्रत्याशी ने यह भी बताया कि उसके चुनाव लड़ने के पीछे मोदी सरकार की गलत नीतियां हैं। सरकार की गलत नीतियों से त्रस्त जनता को राहत दिलाने के लिए वो स्वयं चुनाव लड़ रहे हैं। चुनाव प्रचार में उनका नारा, जेब में ना तो पैसा ना नल में पानी, यही है गरीबों की असली कहानी। इसी नारे के साथ स्वतंत्र तिवारी अपने दुर्ग लोकसभा क्षेत्र में जाकर लोगों से वोट मांगेंगे और मोदी के खिलाफ, उनके नीतियों के खिलाफ जो उनकी मुहिम है, ये क्या अलग से कुछ इस लोकसभा चुनाव में कर पाती है या नहीं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। तो ये थी आज की हमारी दिन भर की सात बड़ी खबरें। और भी खबरें देखने और पढ़ने के लिए देखते रहिए लल्लूराम डॉट कॉम। यदि आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए और यदि आप इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।